आटा से सिर्फ रोटियाँ कचौड़ियाँ ही नहीं बनती, पेड़े भी बनते हैं। एक बार इस तरह पेड़े बना लेंगे ना, खोआ वाला या मावा वाला पेड़ा खाना भूल जाएँगे। इतनी tasty बनती है, एकदम सॉफ्ट और मुँह में घुल जाने वाली। पेड़े बनाने के लिए एक कप आटा लेंगे। कोई भी आप कटोरी या कप सेट कर सकते हैं। एक कप मैंने आटा लिए हैं और दो चम्मच के करीब में मैंने बेसन लिए हैं। कढ़ाई को गर्म करेंगे, उसमें आटा डालेंगे। दो मिनट भूनने के बाद इसमें थोड़ा सा बेसन डालेंगे, दो चम्मच। बेसन डालने से पेड़े में सोना सोना स्वाद आएगा। लो टू मीडियम फ्लेम पे आटा को भून के तैयार करेंगे जब तक कि ये गोल्डन ना हो जाए। आटा को भूनने में लगभग 10 से 12 मिनट लग जाते हैं और ये देखिए आटा बिल्कुल सुनहरा हो गया है और इससे अच्छी खुशबू भी आने लगी है। तो इसमें घी ऐड करेंगे, दो बड़े चम्मच घी डालेंगे और आटा में मिक्स करके देखेंगे। एकदम अच्छे से घी में आटा को मिक्स हो जाना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए घी जो है आटा में अच्छे से मिक्स हो गया है और मुझे थोड़ा कम लग रहा है तो इसमें मैं आधा चम्मच और घी डाल रही हूँ। और इस पेड़े में थोड़ा सा घी ज्यादा लगता है तो बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करना है और इसे स्वादिष्ट बनाना है। तो इस आटे को देखिए घी में बिल्कुल ये भीग चुका है। तो ऐसे ही घी हमें लगेगा इस पेड़े के लिए। अगर कोई कम डालना चाहते हैं तो वो डाल सकते हैं। अब इसमें दूध की मलाई डालेंगे। अगर दूध की मलाई ना हो तो दो चम्मच दूध डालेंगे। इससे क्या होगा, जो आटा है ना अच्छे से फूल जाएगा, एकदम अच्छे से खिल जाएगा। मलाई को आटा में मिक्स करते हुए दो मिनट पका लेंगे। अगर दूध हो तो उसके साथ भी दो मिनट पका लेंगे। अब ये जो है बिल्कुल रेडी है। गैस को ऑफ कर लेंगे और इस मिश्रण को ठंडा होने देंगे। तो इस मिश्रण को हाथ से टच करके देखें कि गुनगुना है, गरम नहीं है। तो इसी स्टेज पे इसमें आधा कप दूध पाउडर डालेंगे और एक कप चीनी का पाउडर डालेंगे। चीनी के जगह खांड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और गुड़ पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक छोटी चम्मच इलायची पाउडर को डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। अब जितने हैं दूध पाउडर, चीनी पाउडर, इलायची पाउडर और आटा, ये सारे को अच्छे से मिक्स करेंगे। हाथ से मलते हुए मिक्स करेंगे और थोड़ा सा पोर्शन उठाएँगे और गोल लड्डू जैसा बना करके इसे पेड़ा का आकार देंगे। तलहटी में रखेंगे और दूसरे हाथ से गोल घुमाते हुए पेड़ा का आकार देंगे। अगर थोड़ा सा क्रैक्स इसमें पड़ रहे हैं तो इस तरह से गोल गोल घुमा के पिचका लेंगे। अंगूठे से थोड़ा सा दबाकर इसमें पेड़ा का डिजाइन बनाएँगे। इस तरह से सारे जितना भी पेड़ा है उसे बना करके तैयार कर लेंगे। बहुत ही स्वादिष्ट ये पेड़े बनते हैं। आप एक बार इस पेड़े को बना लेंगे ना तो खोआ वाला पेड़ा बनाना भूल जाएँगे। इतनी tasty बनती है और हेल्दी भी है और बनाने में ज्यादा मेहनत भी नहीं है और ज्यादा टाइम भी नहीं लगता है, फटाफट बन के तैयार भी हो जाता है। तो इस तरह से सारे पेड़े को बना करके तैयार कर लेंगे। तो कोई भी ओकेजन हो या त्योहार हो तो इस तरह से हम पेड़े बनाकर त्योहार को सेलिब्रेट कर सकते हैं, या फिर घर में कोई अचानक मेहमान आ जाए तो उन्हें भी बनाकर खिला सकते हैं। बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि आपने घर पे बनाया है, एकदम लगेगा कि आपने मार्केट से मंगाया है। वैसा ही इसका टेक्सचर भी होता है और देखने में कलर भी वैसा ही होता है।
एक मैं इसे तोड़ के दिखा रही हूँ, देखिए कितना बढ़िया इसका टेक्सचर आया है और मुंह में जाते के साथ ये घुलने वाला है। जो भी खाएंगे आपकी तारीफ किए बिना रह नहीं पाएंगे। और इस पेड़ा को आप बादाम, पिस्ता या काजू के साथ सजा भी सकते हैं। मैं इसमें काजू लगाकर दिखा रही हूँ, मैं रखने वाली नहीं हूँ, पर दिखाने के लिए इसमें मैंने काजू लगाया है कि इस तरह से ये दिखेंगे। इसे सजाने के लिए आप केसर के धागे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए कितना बढ़िया पेड़ा बन के तैयार हुआ है, बिल्कुल मार्केट जैसा। अगर आप घर में बना रहे हैं तो ऐसे भी खा सकते हैं बिना इसे सजाए हुए भी। किसी को देना हो या मेहमान को खिलाना हो तो इसे अपने तरीके से सजा सकते हैं। मेरी recipe आपको अच्छी लगती हो तो कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइए, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। और मेरी recipe को लाइक भी कीजिए। अगर मेरी recipe अच्छी ना लगे तो डिसलाइक भी कीजिए, पर लाइक या डिसलाइक जो भी हो आप जरूर कीजिए और मुझे कमेंट भी कीजिए। मिलती हूँ आप लोगों को दूसरी भी recipe के साथ दूसरे video में।